Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉप 55 Ancient History के जनरल नॉलेज क्वेश्चंस को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके सारे एग्जाम्स के लिए और ये इसका सेट 4 है। इसके जो प्रीवियस सेट है चैनल में अपलोडेड है, तो उनको अगर अभी तक आपने देखा नहीं है तो उनको भी ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहाँ पे कवर कराए हैं। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस बहुत ही सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, the largest site of Harappan in India is. तो भारत में हड़प्पा का सबसे बड़ा स्थल कहाँ है? तो हड़प्पा का यानी कि इंडस वैली का लार्जेस्ट साइट है यहाँ पर राखी गढ़ी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, बात करते हैं यहाँ पे सारे ऑप्शंस की। देख लीजिए यहाँ पर आलमगीरपुर जो है ये लोकेटेड है उत्तर प्रदेश में। साथ में बात करें इसको 1959 में एक्सकवेट किया गया है by Y D Sharma, right. और साथ में फ्रेंड्स ये यमुना नदी के यानी कि यमुना रिवर के बैंक में सिचुएटेड है। यहाँ से क्या पाया गया था? यहाँ से कॉपर टूल्स पाए गए थे। साथ में बात करें तो पॉटरी पाई गई थी यहाँ पर। इसके साथ में प्लांट फॉसिल्स को भी यहाँ से पाया गया था। तो ये हो गए कुछ important points related to Alamgirpur. और बात करें यहाँ पर कालीबंगन की, तो कालीबंगन प्रेजेंट है राजस्थान में। इसको ए घोष के द्वारा एक्सकवेट किया गया था और ये लोकेटेड है घग्गर रिवर के बैंक में। और फ्रेंड्स बात करें लोथल की, तो लोथल लोकेटेड है गुजरात में और इसको एक्सकवेट किया गया है बाई एस आर राव। और यहाँ पे क्या पाया गया है? यहाँ पे पाया गया है डॉकयार्ड। डॉकयार्ड यहाँ पे पाया गया है और ये लोकेटेड है भोगावा रिवर के बैंक में। भोगावा रिवर के बैंक में ये लोकेटेड है। तो भोगावा रिवर ट्रिब्यूटरी है साबरमती रिवर की, राइट। तो ये हो गए फ्रेंड्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। और बात करें राखी गढ़ी की भी, तो देखिए राखी गढ़ी जो है इसको अमरेंद्र नाथ द्वारा एक्सकवेट किया गया था। मैंने ए नाथ लिख दिया है, अमरेंद्र नाथ हैं ये। इन्होंने इसे 1997 से 2000 के बीच में डिटेल में इनकी स्टडी की थी। देखिए इसको एक्सकवेट बहुत पहले ही किया गया था, 1963 में ही इसको एक्सकवेट किया गया था, बट इसके बारे में जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है वो दिया गया था भाई अमरेंद्र नाथ। और ये लार्जेस्ट नोन साइट है हड़प्पन की, यानी कि इंडस वैली की। और ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है हरियाणा में। तो ये हो गए कुछ important points related to all these options. I hope आपको क्लियर है। तो इसी तरीके से हम हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर कवर करेंगे। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है Gopatha Brahmana is associated with. Gopatha Brahman किससे संबंधित है? तो गोपथ ब्राह्मण यहाँ पर संबंधित है अथर्ववेद से। बात करें यहाँ पर अथर्ववेद की, तो अथर्ववेद के बुक में यानी कि वेद में क्या दिया हुआ है? यहाँ पर बात की गई है मैजिक और चार्म्स की। बात करें सामवेद की, तो सामवेद में क्या दिया हुआ है? यहाँ पे म्यूजिक के बारे में एक्सप्लेन किया गया है। यजुर्वेद में दिया गया है यज्ञ के बारे में, जो प्रेयर्स होते हैं ना उनके बारे में यहाँ पर यजुर्वेद में दिया गया है। और ऋग्वेद में हिम्स बात की गई है, हिम्स की बात की गई है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ओल्डेस्ट वेदा जो है ये है ऋग्वेद, आपको ये याद रखना है। तो यहाँ पर बात करते हैं इसके बारे में, ये गोपता ब्राह्मण है क्या? तो the Gopatha Brahman is a genre of prose text describing the Vedic rituals associated with the other Veda. जो भी वैदिक रिचुअल्स होते हैं उनके बारे में इसमें एक्सप्लेन किया गया है। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। Which dynasty was most powerful after Maurya in southern India? तो दक्षिणी भारत में मौर्य के बाद कौन सा राजवंश सबसे शक्तिशाली था? तो मोस्ट पावरफुल आफ्टर मौर्य यहाँ पर थे सातवाहना डायनेस्टी। फ्रेंड्स बात करेंगे सातवाहना डायनेस्टी की यहाँ पर, तो फाउंडर इसके सिमुका है। इनकी कैपिटल पहले पैठान या फिर प्रतिष्ठान थी, और अब ये जो प्रेजेंट लोकेटेड है कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र में है। ये पैठान जो जगह है ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में। और ग्रेटेस्ट सातवाहना रूलर कौन है, ये है गौतमी पुत्र सतकर्णी। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में पूछा गया है कि गौतमी पुत्र सतकर्णी किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, तो ये बिलोंग करते थे सातवाहना डायनेस्टी से। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, Aryabhata and Kalidas were in the court of which Gupta ruler? Aryabhata और कालिदास किस गुप्त शासक के दरबार में थे? तो यहाँ पर आर्यभट्ट और कालिदास थे in the court of Chandragupta two. बात करेंगे इनके बारे में, यहाँ पर देखिए Chandragupta two was also known as Vikramaditya, इनका अदर नेम विक्रमादित्य है। तो मैंने आपको प्रीवियस वाले वीडियो में सारे गुप्ता रूलर्स के जो अदर नेम्स हैं वो बताए हुए हैं, तो अगर आपने वो जो पार्ट थ्री है इसका, part three of top fifty five history नहीं देखा है तो उसको जाके आप ज़रूर देखें। यहाँ बात करें कालिदास की, तो Kalidas was a classical Sanskrit writer who was one of the nine gems of Chandragupta court, but Aryabhata was not one of the Navratnas. तो नवरत्नास थे में से कालिदास एक नवरत्न थे, बट आर्यभट्ट नवरत्न नहीं थे। Aryabhata was a mathematician and astronomer whose works include the Aryabhatiya and the Arya Siddhanta. तो ये एक नवरत्न नहीं थे, इनकी सेपरेट ये एक मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर थे, राइट। बात करें अगले क्वेश्चन की, which of the following religion was patronised by Pala rulers? निम्नलिखित में से किस धर्म को पाल शासकों द्वारा संरक्षण दिया गया था? तो यहाँ पर पैट्रोनाइज किया गया था बुद्धिज्म को। बात करें हम पाला रूलर्स की या फिर पाला डायनेस्टी की, तो देखिए यहाँ पर इसको फाउंड किया गया है गोपाला के द्वारा। गोपाला इसके फाउंडर हैं और यहाँ पे लास्ट रूलर कौन है, ये है Govind Pala. Next question friends देखिए, who was the founder of Chalukya dynasty? तो चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो चालुक्य डायनेस्टी के यहाँ पर फाउंडर रहे हैं पुलकेशिन वन। फ्रेंड्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये। बात करें इनकी कैपिटल की, तो इनका कैपिटल था बादामी। इनका जो लॉन्गेस्ट सर्विंग किंग थे वो रहे हैं विजय आदित्य। बात करें यहाँ पे लास्ट रूलर कौन थे, तो यहाँ पर लास्ट रूलर रहे हैं कृतिवर्मन टू।
तो आपको ये सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे से याद रखने हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए, who is the author of Manimekalai. तो मणिमेकलाई के लेखक कौन है? तो इसे लिखा गया है बाई शातानार। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, बात करेंगे इनके बारे में तो देखिए, Manimekalai was written by Seethalai Sathanar. Manimekalai is considered to be a typical representation of Tamil Buddhism. तो ये तमिल बुद्धिज्म है। He was able to achieve this by translating a large set of Buddhist terms to Tamil from Sanskrit and Pali. तो इस बुक में इन्होंने क्या किया है, जो डिफरेंट बुद्धिस्ट वर्ड्स होते हैं उनको संस्कृत और पाली से तमिल लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है। अगला क्वेश्चन है आपका, Pratisthana an important trading centre was on the river. तो अभी हमने बात की थी कि प्रतिस्थाना किसकी कैपिटल थी, ये कैपिटल थी सातवाहना डायनेस्टी की। तो आपसे पूछ रहा है अब कि प्रतिष्ठान एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र किस नदी पर था, तो किस नदी के बैंक में ये लोकेटेड था, तो ये लोकेटेड था on the bank of Godavari river. तो option number C is right. बात करें इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो देखिए, Pratisthana is a town with a municipal council in Aurangabad district, Maharashtra, India. It was the capital of Satavahana dynasty, जैसे मैंने अभी आपको बताया, राइट। अगला क्वेश्चन है आपका, the term Yavan Priya mentioned in ancient Sanskrit text denoted. तो प्राचीन संस्कृत पाठ में उल्लेखित यवन प्रिया शब्द किसे सूचित करता है? तो यवन प्रिया यहाँ पर डिनोट करता है पेपर से। बात करें अगले क्वेश्चन की, यहाँ पर देखिए, which of the following Tamil text has been called Laghu Veda. निम्नलिखित में से किस तमिल पाठ को लघु वेद कहा गया है? तो यहाँ पर लघु वेद कहा गया है, करेक्ट आंसर है कुराल को। Option number D is correct. Friends, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, in which country is Angkor Wat temple complex located. Angkor Wat मंदिर परिसर किस देश में स्थित है? तो अंकोर वाट टेम्पल जो है ये लोकेटेड है कंबोडिया में। बात करेंगे इसके बारे में, ये एक हिंदू टेम्पल है जो कि डेडिकेटेड है लॉर्ड विष्णु को और ये बिल्ड किया गया है बाय सूर्यवर्मन टू। फ्रेंड्स, आगे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com. तो यहाँ पर ये लॉन्च हो गई है। आपको यहाँ पर रवि सर की ऑल सब्जेक्ट जीके और Current Affairs की पीडीएफ बोथ इन इंग्लिश और हिंदी मीडियम मिल जाएगी, इंग्लिश प्लस हिंदी मीडियम में मिल जाएगी। तो आप इस वेबसाइट में जाकर के इसको बाय कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, जो भी आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं उनको इस बुक में लिया गया है। तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी, अगर आप चाहें तो इस वेबसाइट से जाकर के बाय कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ फ्रेंड्स। देखिए आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following was not one of the titles assumed by the Chola king Rajendra. तो इनमें से कौन सा टाइटल चोला किंग राजेंद्र का नहीं है, आपको ये बताना है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा चोला राजा राजेंद्र द्वारा धारण की गई उपाधि में से एक नहीं था।
तो इनमें से राजेंद्र चोला किंग जो थे उनका नाम त्याग समुद्रा नहीं था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स बात करें इनके नाम क्या क्या थे, तो देखिए गंगाई कोंडा, मुड़ी कोंडा और पंडिता चोला, ये सारे ही इनके नाम थे, बट त्याग समुद्रा इनका नाम बिल्कुल नहीं था। बात करें अगले क्वेश्चन की, who founded the Sena dynasty? Sen राजवंश की स्थापना किसने की? तो यहाँ पर सेन डायनेस्टी की फाउंडिंग करी गई है बाई समंत सेन, तो ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पर करेक्ट आंसर। बात करें इसके बारे में, देखिए फाउंडर ऑफ सेना डायनेस्टी वह Samant Sen, but real founder कौन है इसके, ये है हेमंत सेन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर, who has constructed the Tribhuvan Narayan temple of Chittor? तो चित्तौड़ के त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया है? तो इसको टेम्पल को बनवाया गया है बाई परमारा राज राजा भोजा। तो परमारा राजा हैं भोज, इन्होंने बनवाया है इस टेम्पल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है किंग भोजा रूल्ड ओवर, तो राजा भोज ने कहाँ पर शासन किया है? तो ये शासन कर रहे थे, ये रूल कर रहे थे इन धार, राइट। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है आपका, who among the following Rajput king defeated Muhammad Ghori for the first time? तो निम्नलिखित में से किस राजपूत राजा ने पहली बार मोहम्मद गोरी को हराया था? तो यहाँ पर पहली बार मोहम्मद गोरी को हराया गया था बाई पृथ्वीराज थ्री। तो बात करें इनके बारे में, देखिए Prithviraj three was Chahamana ruler, ये चहमाना के रूलर थे। He defeated Sultan Muhammad Ghori in 1191। तो 1191 में हुआ था फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन। तो इस टाइम पर पृथ्वीराज ने हरा दिया था मोहम्मद गोरी को। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा। फिर बात करें यहाँ पर सेकंड पॉइंट की, देखिए but Prithviraj was defeated by Ghori in 1192। फिर 1192 में सेकंड बैटल ऑफ तरेन हुआ था। उस टाइम पे सेकंड बैटल ऑफ तरेन के टाइम पर पृथ्वीराज को हरा दिया गया बाई गोरी। तो ये हैं कुछ points related to this question. अगला क्वेश्चन है who build the Khajuraho temple? Khajuraho के मंदिर को किसने बनवाया है? तो खजुराहो टेम्पल को बनवाया गया है बाई चंदेल्स। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है the great Sanskrit poet and dramatist Rajshekhar was in court of. वह महान संस्कृत कवि और नाटककार राजशेखर किसके दरबार में थे, ये आपको बताना है। तो ये थे in the court of Mahendra Pala one. तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स बात करें इनके बारे में यहाँ पर, तो देखिए इन्होंने लिखा है एक बुक जिसका नाम है कवि मीमांसा, और ये जाने जाते हैं, इनकी फेमस बुक है जो कि इनकी फेमस वर्क है जिसे कहते हैं कर्पूर मंजरी। इस बुक के लिए ये काफ़ी ज़्यादा जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, during post Gupta period main business centre was. तो गुप्तोत्तर के काल में प्रमुख व्यापारिक केंद्र कहाँ पे था? तो देखिए पोस्ट गुप्ता की बात की जा रही है, तो पोस्ट गुप्ता पीरियड में सबसे ज़्यादा मेन बिजनेस सेंटर जो था वो था कन्नौज। तो ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पर करेक्ट आंसर। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, information regarding time to Harsha is contained in the books of. तो हर्ष को समय के संबंध में जानकारी किस पुस्तकों में निहित है?
तो हर्ष के समय के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है इन बुक्स ऑफ कल्हान। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। बात करें फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की, यहाँ पर देखिए during which age did women enjoy equality with man. तो देखिए किस युग में महिलाओं को पुरुष के साथ समानता प्राप्त हुई। तो यहाँ पर equality of women with man जो थी ये दी गई थी इन वैदिक एज। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following drama was not written by Kalidas. तो निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास द्वारा नहीं लिखा गया है? तो कालिदास ने इसमें से नहीं लिखा है जानकी हरनाम। तो ऑप्शन नंबर डी है इसका करेक्ट आंसर। बात करते हैं कौन कौन से यहाँ पर जो ड्रामा है या फिर बुक्स हैं, जो भी इनके वर्क्स हैं कालिदास के, उनके बारे में। देखिए मालविक अग्निमित्रम इनके द्वारा लिखा गया है। अब इन अभिज्ञान शाकुंतलम भी इनके द्वारा लिखा गया है। कुमार संभवम भी है जो इसके इनके द्वारा लिखा गया है। और भी कुछ टेक्स्ट हैं उनके बारे में बात करेंगे। देखिए ऋतु संहारम इनके द्वारा लिखा गया है। मेघदूतम ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी इनके द्वारा लिखा गया है। कुमार संभवम अभी आपने बात की। रघुवंशम इनके द्वारा लिखा गया है। विक्रम ओवर्शियम ये भी लिखा गया है इनके द्वारा। और अभी अभिज्ञान शाकुंतलम भी लिखा गया है इनके द्वारा, राइट। अगला क्वेश्चन है आपका, what was the court language of Gupta rulers. तो यहाँ पर गुप्त शासकों की दरबारी भाषा कौन सी थी आपको बताना है। तो court language of Gupta rulers यहाँ पे थी संस्कृत। फ्रेंड्स बात करेंगे गुप्ता रूलर्स की, तो हमने काफ़ी बार इनके बारे में बात की है। श्री गुप्त इनके फाउंडर रहे हैं और विष्णु गुप्त यहाँ पर लास्ट रूलर रहे हैं। ओके, यहाँ पे फेमस हैं ज़्यादा समुद्रगुप्त, जिन्हें यहाँ पर कहा जाता था इंडियन नेपोलियन, और फिर इनके अलावा इसे इन्हें कविराज भी कहा जाता था। इसके साथ नालंदा यूनिवर्सिटी को बिल्ड करवाया गया है, इसको बनवाया गया है बाई कुमार गुप्ता। तो ये है कुछ important points related to Gupta rulers. I hope आपको क्लियर है। Who is called as Napoleon of ancient India? प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो नेपोलियन ऑफ एंशिएंट इंडिया ये कहा जाता है समुद्रगुप्त को। अभी अभी मैंने आपको बताया प्रीवियस स्लाइड में कि इंडियन नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ये एक फेमस रूलर थे फ्रॉम गुप्ता एम्पायर। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, which Buddhist text contains an account of Mauryan emperor Ashoka. निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में मौर्य सम्राट अशोक का विवरण है? मौर्य सम्राट अशोक का विवरण यानी कि इनके बारे में दिया गया है इन द बुक महावंसा। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। तो महावंसा को लिखा गया है बाई महानामा, तो यहाँ पे आप इसको भी याद रखें। और बाकी तीन जो है ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं, इनके बारे में हम आगे आने वाले स्लाइड्स में और आगे आने वाले वीडियोस में डिटेल में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, Deimachus came to India during the reign of. तो डायमचस किसके शासनकाल में भारत आए थे? तो ये आए थे India during the reign of Bindusara. तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है फ्रेंड्स यहाँ पे बिल्कुल सही। बात करें बिंदुसारा कौन थे, ये बिलोंग करते थे गुप्ता अंपायर से। ये बेटे थे चंद्रगुप्त मौर्य के। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे हैं बिंदुसार और बिंदुसार के बेटे हैं अशोका।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, तो देख लीजिए इसके पहले हम बात करते हैं इनके बारे में। Diamachus came to India during the reign of Bindusara. Syrian king Antiochus I sent his ambassador Diamachus to the court of Bindusara. Diamachus replaced Megasthenes. तो आपका अगला क्वेश्चन है, who was the son of Chandragupta? Chandragupta के पुत्र कौन थे? तो चंद्रगुप्त के सन रहे हैं बिंदुसार, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अभी हमने डिस्कस किया था इसके बारे में प्रीवियस स्लाइड में। चंद्रगुप्त के बेटे हैं बिंदुसार और बिंदुसार के बेटे हैं अशोका, है ना। और यहाँ पर बिंदुसार ने रूल किया है फ्रॉम 297 बीसी टू 273 बीसी। अगला क्वेश्चन है आपका, the giant Buddha statue of 80 feet at Bodh Gaya was constructed by. Bodh Gaya में 80 फीट की विशाल बुद्ध प्रतिमा का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो यहाँ पर 80 फीट बोध गया में एक बुद्ध स्टैचू है, उसको बनाया गया है बाय जापानीज पीपल। तो ऑप्शन नंबर ए है इसका बिल्कुल सही answer. Who among the following conducted the first Buddhist council? निम्नलिखित में से किसने प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया है? तो यहाँ पर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया था बाय महाकासप्पा। तो ऑप्शन नंबर बी है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में बताया है, अभी भी बता रही हूँ क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिए, फोर बुद्धिस्ट काउंसिल कंडक्ट कराए गए हैं Ancient History में। तो देखिए यहाँ पर पहला जो है, पहला हुआ था, आपको मैं छोटा सा ट्रिक बता रही हूँ, वैसे ही आपको याद रखना है आर वी पी के। तो आर से आ जाता है राजगृह, वी से आता है वैशाली, पी से आता है पाटलिपुत्र और के से आता है कश्मीर। तो ये चार जगह है जहाँ पर फोर बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया है। और साथ में आपको पैट्रॉन्स को याद रखना है थ्रू दिस ए के ए के। तो ए कौन है? यहाँ पर ए है अजात शत्रु। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल को काला अशोक के, काला अशोक इसके पैट्रॉन थे। थर्ड में रहे हैं अशोका इसके पैट्रॉन और लास्ट में रहे हैं कनिष्का इसके पैट्रॉन। तो ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से याद होने चाहिए सारे एग्जाम्स के लिए। ये फोर बुद्धिस्ट काउंसिल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में जैन काउंसिल्स भी हैं, उनके बारे में भी हम आगे आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे, राइट। अगला क्वेश्चन है, Vedic river Asikni is identified with which one of the following rivers. वैदिक नदी अस्किनी की पहचान निम्नलिखित में से किस नदी से की जा सकती है? तो इसको कहा जाता है चिनाब। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। तो इसका इनिशियली जो नाम था वो था अस्किनी। अगला क्वेश्चन है, remains of which animals have not been found या फिर discovered in the Indus valley civilization. Sindhu घाटी सभ्यता में किस जानवर के अवशेष नहीं मिले हैं? तो यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता में यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में लायन के कोई भी रिमेन्स नहीं मिले हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, उपनिषद्स आर बुक्स ऑन। तो उपनिषद पुस्तक किस पर आधारित है? तो उपनिषद जो है ये बेस्ड हैं ऑन फिलोसफी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। हमने प्रीवियस वीडियोस में कवर किया था कि लॉ से डील करता है मनुस्मृति, तो ये भी आप यहाँ पर याद रखें।
Mahajanapada situated on the river on the bank of river Godavari was तो गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद कौन सा है? तो on the bank of Godavari river located है असाका तो ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following rivers was known as Parushni in Vedic period निम्नलिखित में से किस नदी को वैदिक काल में पुरुषनी के नाम से जाना जाता है? तो अर्ली एज में यानी कि वैदिक काल में, वैदिक पीरियड में रावी रिवर को पुरुषनी के नाम से जाना जाता था। तो रावी रिवर के बैंक में लोकेटेड है हड़प्पा। तो हड़प्पा जो है पहली साइट थी जो फाउंड की गई थी इंडस वैली में और ये लोकेटेड है on the banks of Ravi river. तो ये ओरिजिनेट होती है हिमालय में। अगला क्वेश्चन है name the brave Indian king whom Alexander defeated on the bank of river Jhelum. उस बहादुर भारतीय राजा का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम नदी के तट पर हराया था। तो यहाँ पर अलेक्जेंडर ने डिफीट किया था on the bank of Jhelum Porus को। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है who was the author of Buddha Charita. तो बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? तो बुद्ध चरित्र को लिखा गया है by Ashwaghosh. Option number A है इसका बिल्कुल सही आंसर। अगला क्वेश्चन है friends which of the following Chola kings conquered Ceylon. तो यहाँ पर किस चोल राज ने सेलॉन पर विजय प्राप्त की? तो सेलॉन को कैप्चर कर लिया गया, कंकर कर लिया गया बाय राजेंद्र वन। तो ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर। तो इन्होंने सबसे पहले यहाँ पर कॉन्कर किया था सेलॉन में, बट इनके बाद जो है राजा राजा ने इसको मैक्सिमम यानी कि ज़्यादातर यानी कि इसका जो मैक्सिमम पार्ट था सेलॉन का ये कैप्चर किया गया था बाई राजा राजा वन। बट यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि पहले ऐसे किंग कौन थे जिन्होंने सेलॉन पे कंकर किया था, तो ये राजेंद्र वन होंगे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका which dynasty build the Panch Rathas of Mahabalipuram. तो महाबलीपुरम के पंच रथों का निर्माण किस राजवंश ने करवाया है? तो इसको करवाया गया है बाई पल्लवा डायनेस्टी। तो इन्होंने बिल्ड करवाया है पंच रथाज ऑफ महाबलीपुरम को। बात करें यहाँ पर हम पल्लवा डायनेस्टी की, ओके, तो पल्लवा डायनेस्टी ने रूल किया है साउदर्न इंडिया में 275 सीई से लेकर के 897 सीई तक, और इन्होंने शोर टेम्पल भी बनाया है, शोर टेम्पल जो कि लोकेटेड है मामल्लपुरम में, और ये एक यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। तो ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप इसको भी याद रखें। अगला क्वेश्चन है the capital of Cholas was. तो चोलों की राजधानी क्या थी? तो चोला की कैपिटल यहाँ पे रही है तंजोर। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है Pulakeshin two was the greatest ruler of. तो पुलकेशिन द्वितीय सबसे महान शासक थे, तो ये थे greatest ruler of Chalukya of Vatapi के, के बारे में बात करते हैं यहाँ पर। Pulakeshin two six ten to six forty two C was the most famous ruler of Chalukya dynasty of Vatapi, जिसे प्रेजेंट डे में बादामी कहा जाता है इन कर्नाटका।
A son of Chalukya king Kirtivarman I, Pulakeshin overthrew his uncle Mangalesha to gain control of the throne. अगला क्वेश्चन है the famous Kailash temple cut out of solid rock at Ellora was built under the patronage of. निम्नलिखित एलोरा में से ठोस चट्टान को काट कर बनाया गया प्रसिद्ध कैलाश मंदिर किसके संरक्षण में बनाया गया है? तो इसको बनाया गया है under the patronage of Rashtrakutas. तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है who of the Chola king to have conquered Bengal. Bengal पर विजय प्राप्त करने वाले चोल राजा कौन थे? तो बंगाल को कॉन्कर करने वाले चोल राजा थे राजेंद्र वन। अगला क्वेश्चन है the South Indian state which was famous for its naval power was. तो दक्षिण भारतीय राज्यों में से अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था चोलास फेमस थे अपने नेवल पावर के लिए। बात करते हैं पर इनके बारे में। The founder of Chola kingdom was Vijayalaya who conquered the kingdom of Tanjore during the mid eighth century. It was one of the longest ruling dynasties in the history of southern India. They ruled beyond the sea like Maldives Islands and Sri Lanka, which shows that they had very efficient as well as huge naval power. तो देखिए जो फाउंडर थे चोला किंगडम के विजयालया, इन्होंने कॉन्कर कर लिया था तंजौर को कब? मिड एटीन्थ सेंचुरी में। और ये लॉन्गेस्ट रूलिंग डायनेस्टी है साउदर्न इंडिया की और ये फैले हुए थे मालदीव्स में, श्रीलंका में। अगला क्वेश्चन है आपका where is the famous Virupaksha temple located. तो यहाँ पे प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो विरूपाक्ष टेम्पल लोकेटेड है हम्पी में। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर। बात करेंगे इसके बारे में तो देखिए the Virupaksha temple is located on the south bank of the river Tungabhadra in Hampi. तो हम्पी में तुंगभद्रा रिवर के साउथ बैंक में लोकेटेड है Virupaksha temple. It is dedicated to Lord Shiva. तो लॉर्ड शिवा के लिए ये डेडिकेटेड है और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट यानी कि यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। The temple was built by Lakkan Dandesha, a chieftain under the rule of Devaraya two of the Vijayanagar empire. तो ये बिल्ड किया गया था इनके द्वारा जो कि चीफ थे under Devaraya two of Vijayanagar empire. अगला क्वेश्चन है which dynasty ruled over the India after Shunga dynasty. तो शुंग डायनेस्टी यानी कि शुंग वंश के बाद किसने, किस वंश ने भारत पर शासन किया? तो शुंग डायनेस्टी के बाद यहाँ पर कण्वा डायनेस्टी ने रूल किया है इंडिया में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, Gautam Buddha gave the maximum sermons at which place. तो गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए हैं? तो मैक्सिमम सरमन्स इन्होंने दिए हैं एट श्रावस्ती। देखते हैं अगले क्वेश्चन को, which of the following events of Buddha's life is known as Mahabhinishkramana. तो बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमणा के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है हिज डिपार्चर फ्रॉम होम, इसे कहा जाता है महाभिनिष्क्रमणा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर where was the second council of Jain held? जैनों की द्वितीय संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो second council of Jain held हुई थी वल्लभी में। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया कि हम जैन काउंसिल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, तो ये आ गया एक क्वेश्चन और आगे हम इसके और भी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। महावीर फर्स्ट डिसाइपल वॉज, तो महावीर के प्रथम शिष्य कौन थे? तो महावीर के फर्स्ट डिसाइपल यानी कि शिष्य थे जमाली। तो ऑप्शन नंबर डी है इसका करेक्ट आंसर। देखिए इनके बारे में, Jamali who was also the son-in-law of Mahavira was the first disciple of Mahavira. Jamali met Mahavir in the Kund-, Kundagrama village where Mahavira was born. Jamali took vow along with the 500 of the warrior caste. Okay, अगला क्वेश्चन है आपका, the largest number of Rigvedic hymns are devoted to. तो ऋग्वैदिक ऋचाओं की सबसे बड़ी संख्या किसके लिए समर्पित है? तो यहाँ पर largest number of Rigvedic hymns जो हैं ये डिवोटेड हैं टू इंद्रा। तो यहाँ पर जो ऋग्वेद था, ऋग्वेद में फेमस डाइटी यानी कि ज़्यादातर यहाँ पर इंद्रदेव की ही पूजा की जाती थी, राइट। अगला क्वेश्चन है, और फ्रेंड्स ये आपका लास्ट क्वेश्चन भी है, the famous battle of ten kings as described in the Rigveda was fought in the banks of. तो ऋग्वेद में वर्णित 10 राजाओं की प्रसिद्ध लड़ाई किस नदी के तट पर लड़ी गई थी? तो देखिए बैटल ऑफ टेन किंग्स को लड़ा गया था on the bank of Parushni river. तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स ये हो गए हमारे सारे important questions related to this video. अब आता है आपका छोटा सा टेस्ट जिसका आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में देना है। तो आपका पहला क्वेश्चन है, the largest site of Harappa is in, in India is. तो भारत में हड़प्पा का सबसे बड़ा स्थल कहाँ है? ये ऑप्शंस दिए हैं। और आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, where is the famous Virupaksha temple located. तो प्र-, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये ऑप्शन है यहाँ पर, इसको भी आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। साथ में फ्रेंड्स हमारी पेड पीडीएफ की वेबसाइट जैसे मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले W W W dot Ravi books P D F dot com है। यहाँ पर आप जा कर के जी के और Current Affairs की पीडीएफ को बाय कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट को आप ज़रूर नोट डाउन कर लें। तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। ऑलराइट फ्रेंड्स, तो मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। Till then thank you, have a nice day.